ओम शान्ती तीन फर्वरी साकार मोरली नीखे बच्चे तुम्हारी फर्ज अदाई है घर घर में बाप का पैगाम देना कोई भी हालत में युक्ती रच कर बाप का परिजे हर एक को अवश्य दो प्रश्न तुम बच्चों को किस एक बात का शौक रहना चाहिए उत्तर जो नई नई पॉइंट्स निकलती है उनको अपने पास नोट करने का शौक रहना चाहिए क्योंकि इतनी सब पॉइंट्स याद रहना मुश्किल है नोट्स लेकर फिर कोई को समझाना है ऐसे भी नहीं कि लिखकर फिर कॉपी पड़ी रहे जो बच्चे अच्छी रिती समझते हैं उन्हें नोट्स लेने का बहुत शौक रहता है गीट लाख जमाने वाले ओम शांती मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीट सुना रूहानी बच्चे यहाँ अक्षर एक बाब ही कह सकते हैं रूहानी बाब बिगर कभी कोई किसी को रूहानी बच्चे कह नहीं सकते बच्चे जानते हैं सब रूहों का एक ही बाब हैं हम सब भाई भाई हैं गाते भी हैं ब्रदर हुर फिर भी माया की प्रविष्टा ऐसी है जो परमात्मा को सर्व्यापी कह देते हैं तो फादर खुद हो पड़ता है रावन राज्य पुरानी दुन्या में ही होता है नई दुन्या में रांग राज्य अत्वा ईश्वरे राज्य कहा जाता है यहाँ समशने की बाते हैं दो राज्य जरूर है ईश्वरी राज्य और आसुरी राज्य नई दुन्या और पुरानी दुन्या नई दुन्या जरूर बाप ही रचते होंगे इस दुन्या में मनुश्य, नई दुन्या और पुरानी दुन्या को भी नहीं समझते हैं गोया कुछ नहीं जानते हैं, तुम भी कुछ नहीं जानते थे, बेस समझते नई सुख के दुनिया कौन स्थबन करता है, फिर पुरानी दुनिया में दुख क्यों होता है, स्वर्ग से नर्ग कैसे बनता है, यहां किसी को भी पता नहीं है, इन बातों को तो मनुष्य ही जानेंगे न, देटाओं के चित्रली है, तो जरूर आदी सनातन, देवी इस समय नहीं है, यहां है प्रजा का प्रजापर राज्य, बाब भारत में ही आते है, मनुष्यों को यहां पता नहीं है, कि शिव बाबा भारत में आकर क्या करते है, अपने धर्म को भी भूल गए है, तुमको अपरिशे देना है, त्रीमोर्ती और शिव बाब का, ब्रम्ह भिष्णुदेता, शंकर्देता, काहा जाता है, फिर कहते हैं शिव परमात्माई नमाहा, तो तुम बच्चों को त्रिमोर्ते को शिव का ही परीचै देना है, ऐसी ऐसी सर्विस करनी है, कोई भी हलत में बापका परीचै सब को मिले, तो बाप से वर्चा ले लेवे, तुम जानते हो, हम अभी वर्सा ले रहे हैं, और भी बहुतों को वर्सा लेना है, हमारे उपर फर्स अदाई है, घर घर में बाप का पैगाम देने की, बास्तों में मैनेजर एक पाप ही है बाप अपना परिचे तुमको देते हैं, तुमको फिर औरों को बाप का परिचे देना है, बाप की नालेश देनी है, मुख्य है त्रीमूर्ति श्यू, इनका ही कोटो फार्म्स भी बनाया है, गवर्मेंट इनका यथार्थ अर्थन नहीं समझती है, उसमें चक्र भी दिया है चर्खे मिसल और उसमें फिर लिखा है सत्य मेव जयते, इनका अर्थ तो निकलता नहीं, यह तो संस्कृत अक्षर है, अब बाप तो है यह टूत, वहाँ जो समझाते हैं, उससे तुम्हारी विजय होती है, सारे विश्व पर बाप कहते हैं, मैं सच कहता हूँ, तुम इस पढ़ाई से सच नारायन बन सकते हो, वो लोग क्या-क्या अर्थ निकालते हैं, वहाँ भी उनसे पोछना चाहिए, बाबा तो अनेक प्रकार से समझाते हैं, जहाँ जहाँ मेला लगता है, वहाँ नदियों पर ही जाकर समझाओ, पतीत पावन, गंगा हो नहीं सकती। नदिया सागर से निकली है, वहाँ है पानी का सागर, उनसे पानी की नदिया निकलती है, ग्यान सागर से ग्यान की नदिया निकलेगी, तुम माताओं में अब ग्यान है, गाव मुख पर जाते हैं, उनके मुख से पानी निकलता है, समझते हैं, ये गंगा का जल हैं, इतने पड़े लिखे मनश्य समझते नहीं कि यहां गंगा जल कहां से निकलेगा। शास्त्रों में है कि बाण मारा और गंगा निकल आई। अब यहां तो हैं ग्यान की बातें। ऐसे नहीं कि अर्जुन ने बाण मारा और गंगा निकल आई। कितना दूर दूर दिर्थो पर जाते हैं, कहते हैं, शंकर की जटाओं से गंगा निकली, जिसने सनान करने से मनुश्य से परी बन जाते हैं, मनुश्य से देवता बन जाते, यह भी परी मिसल है न, अब तुम बच्चों को बाप का ही परिछे देना है, इसलिए बाबाने ये बनवाए हैं, त्रिमूर्थी शिव के चित्र में सारी नालेज है, सर्फ उन्हों के त्रिमूर्थी के चित्र में नालेज देने वाले शिव का चित्र नहीं है, नालेज लेने वाले का चित्र है, अभी तुम त्रिमूर्थी शिव के चित्र पर समझाते हो, उपर है नालेज देने वाला ब्रह्म्हा को उनसे नौलेश मिल दी है, जो फिर फैलाते हैं, इसको कहा जाता है इश्वर के धर्म के स्थापना की मशिनरी. यह देवी देवता धर्म बहुत सुख देने वाला है। तुम बच्चों को अपने सत्य धर्म के पहचान मिली है। तुम जानते हो हमको भगवान पढ़ाते हैं। तुम कितना खुश होते हो। बाप कहते हैं तुम बच्चों के खुशी का पारावार नहीं होना चाहिए। क्योंकि तुम है पढ़ाने वाला स्वयम भगवान है। भगवान तो निराकार शिव है। नकी स्रीकृष्णा। बाप बैट समझाते हैं सर्व का सद्गती दाता एक है। सद्गती सत्युक को कहा जाता है। दूर्गती कल्युक को कहा जाता है। नई दुन्या को नई पुरानी को पुरानी ही कहेंगे। मनुश्य समझते हैं। अभी दुन्या को पुराना होने में चालिस हजार वर्ष चाहिए कितना मुँच पड़े हैं, सिवाई बाब के, इन बातों को कोई समझा न सके, बाबा कहते हैं, मैं तुम बच्चों को राज्चे भागे दे, बागी सब को घर ले जाता हूं, जो मेरी मत पर चलते हैं, वह देटा बन जाते हैं, इन बातों को तुम बच्चे ही जानते हो, नया कोई क्या समझेगा, तुम मालियों का कर्तव्य हैं, बगीचा लगा कर तयार करना, बागवान तो डाइरिक्षन देते हैं, ऐसे नहीं, बाबा कोई नयों से मिलकर ग्यान दे यह काम मालियों का है, समझो, बाबा कलकत्ते में जाए, तो बच्चे समझेंगे, हम अपने ओफिसर को, फलाने मित्र को बाबा के पांस ले जाए, बाबा कहेंगे, वह तो समझेंगे कुछ दि नहीं, जैसे बुद्दु को सामने ले आकर बिठाएंगे, इसलिए बाबा कह कहते हैं, नए को कभी बाबा के सामने लेकर न आओ, यह तो तुम मालियों का काम है, न कि बागवान का, माली का काम है बगीचे को लगाना, बाब तो डाइरेक्शन देते हैं, ऐसे ऐसे करो, इसलिए बाबा कभी नए से मिलता नहीं है, परन्तु कहां महमान होकर घर में आत हैं, तो कहते हैं दर्शन करें, आप हमको क्यों नहीं मिलने देते हो, शंक्राचारिय आदिपास कितने जाते हैं, आजकल शंत्राचारिय का बड़ा मतबा है, पड़े लिखे हैं, फिर भी जन्म तो विकार से ही लेते हैं ना, प्रस्टी लोग गद्धी पर कोई को भी सरिशे देते हैं, कि मैं कल कल इस पुराने तन में आता हूँ, यह भी अपने जन्मों को नहीं जानते हैं, शास्त्रों में तो कल की आयू ही लाखों वर्ष लगा दी हैं, मनुष्य तो इतने जन्म ले नहीं सकते हैं, फिर जानवर आदी की भी योनिया मिलाकर 84 लाख बना मनुष्य तो जो सुनते हैं, सम सत सत करते रते हैं. शास्त्रों में तो सम हैं भक्ति मार्क की बातें, कलकत्ते में देवियों की पोहुत शोभवान सुन्दर मुर्तियां बनाते हैं, सजाते हैं, फिर उनको डुपो देते हैं. यहाँ भी गुडियों की पूजा करने वाले बेवीज ही ठेरे बिलकुल इनोसंट तुम जानते हो यहाँ है नर्ग स्वर्ग में तो अथा सुख थे अभी भी कोई मरता है तो कहते हैं फलाना स्वर्ग पधारा तो जरूर कोई समय स्वर्ग था अब नहीं है नर्ग के बाद फिर जरूर स्वर्ग आएगा इन बातों को भी तुम जानते हो मनुष्य तो रिंचक भी नहीं जानते तो नया कोई बाबा के सामने बैठ क्या करेंगे इसलिए माली चाहिए जो पूरी परवरिश करे यहां तो माली भी धेर के धेर चाहिए मालिकल कॉलेज में कोई नया जाकर बैठे तो समझेगा कुछ भी नहीं यह नौलेज भी है नहीं बाब कहते हैं मैं आया हूँ सबको पावन बनाने मुझे याद करो तो पावन बन जाएंगे इस समय सब है तमो प्रधान आत्माए तब तो कहे देते आत्मा सुपर्मात्मा सब में पर्मात्मा है तो बाब थोड़ी बैठ ऐसों से माथा मारेगा यहां तो तुम मालियों का काम है कार्टो को फूल बनाना तुम जानते हो भक्ती है रात ज्यान है दिन गाया भी जाता है ब्रम्ह का दिन ब्रम्ह के रात प्रजा पिता ब्रम्ह के तो जरूर बच्चे दी होंगे न कोई को इतना भी अकल नहीं जो पूछे कि इतने ब्रम्हा कुमार कुमारिया है, इनका ब्रम्हा कौन है, अरे प्रजा पिता ब्रम्हा तो मशूर है, उन द्वारा ही ब्राम्भर धर्वस्थापन होता है, कहते भी हैं ब्रम्हा देवताई नमाहा बाप तुम बच्चों को ब्रामभर बनाए फिर देवता बनाते हैं जो नई नई पॉइंट्स निकलती हैं उनको अपने पास नौट करने का शौक बच्चों में रहना चाहिए जो बच्चे अच्छी रिती समझते हैं उन्हें नोट्स लेने का बहुत शौक रहता है नोट्स लेना अच्छा है क्योंकि इतनी सब पॉइंट्स याद रहना मुश्किल है नोट्स लेकर फिर कोई को समझाना है ऐसे नहीं कि लिखकर फिर कॉपी पढ़ी रहे नई नई पॉ कोपियां पढ़ी रहती है, स्कूल में भी पढ़ते जाएंगे, पहले दर्जे वाले किताब पढ़ी रहती है, जब तुम समझाते हो, तो पिछाडी में यह समझाओ, कि मन मना भाओ, बाप को और स्रिस्थी चक्रे को याद करो, मुख्य बाद है, माम एकन याद करो, इसको ही योग अगने कह जाता है, भगवान है ज्यान का सागर, मनुष्य है शास्त्रों का सागर, बाप कोई शास्त्र नहीं सुनाते हैं, वह भी शास्त्र सुनाएं, तो बाकि भगवान और मनुष्य में फर्ग क्या रहा? बाप कहते हैं इन बगती मात के शास्त्रों का सार मैं तुम को समझाता हूँ वो मुर्ली बजाने वाले सर्प को पकड़ते हैं तो उनके दाद निकाल देते हैं बाप भी विश्च पिलाना तुम से छुड़ा देते हैं इसी विश्च से ही मनुष्य पतीत बने हैं बाप कहते हैं, इनको छोड़ो, फिर भी छोड़ते नहीं है, बाप गोरा बनाते हैं, फिर भी गिर कर काला अमू कर देते हैं बाप आये हैं, तुम बच्चों को ग्यान चिता पर बिठाने, ग्यान चिता पर बैठने से तुम विश्व के मालिक जगत जीत बन जाते हो, अच्छा, मीठे मीठे, सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुद मौनिंग, रोहानी बाप क रोहानी बच्चों को नमस्ते, रोहानी बच्चों की, रोहानी बाप को याद प्यार गुद मौनिंग और नमस्ते, धार्णा के लिए मुखिस्तार, पहली पॉइंट, सदा खुशी रहे कि हम सत धर्म की सापना के निमित हैं, स्वयम भगवान हमें पढ़ाते हैं, हमारा द देवी देवता धर्म, बहुत सुख देने वाला है, दूसरी पॉइंट, माली बन, काटों को फूल बनाने की सेवा करनी है, पूरी परवरिश कर, फिर बाप के सामने लाना है, महनत करनी है, वर्दान, हर शक्ती को कार्य में लगाकर, व्रध्य करने वाले स्रेष्ट, धनव वा समझदार भव, विस्तार है, समझदार बच्चे हर शक्ती को कार्य में लगाने की विधी जानते हैं, जो जितना शक्तियों को कार्य में लगाते हैं, उतना उनकी यह शक्तियां व्रध्य को प्राप्त हो दी हैं, तो ऐसा ईश्वर्य बजेट बनाओ, जो विश्व की हर आत्मा, बाप द्वारा कुछ न कुछ प्राप्ति करके आपके गुणगान करे, सभी को कुछ न कुछ देना ही है, चाहे मुक्ति दो, चाहे जीवन मुक्ति दो, इश्वरी बजेट बनाकर सर्व शक्तियों की पच्चत कर जमा करो, और जमा हुई शक्ति द्वारा, सर्व अत्माव को बिखारी पं से, दुख शांति से मुक्त करो, स्लोगन शुद संकल्पो को अपने जीवन का अनमोल खजाना बना लो, तो माला माल बन जाएंगे, ओम शांति. असे हुआ कर दो हो defens, घच्रा का अनमोल खजान है, ओम बनाकर प्र श किरएव चाव स्क्तिया, स्काल्पट कुद हो